Hello everybody, I hope आप सब हेल्दी होंगे। मैं हूं आपकी biology educator Shivani ma'am. Welcome back to Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन टू क्लास 12 हर क्लास हर सब्जेक्ट की क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है, चाहे वो CBSE बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो या एमपी बोर्ड हो। आपको हर क्लास हर सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशंस मिलेंगे, साथ में मिलेंगे ढेर सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इतना ही नहीं, आप अवेल कर सकते हैं E-Notes एंड E-book, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो है class 11 biology पर और हम करने वाले हैं यूनिट 1 का chapter number 3, that is plant kingdom. ठीक है, तो इस plant kingdom में हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे Chapter Overview, मतलब हम इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ेंगे, एंड introduction, मतलब इस चैप्टर में एल्गी स्टार्ट होने से पहले, मतलब इसके टॉपिक स्टार्ट होने से पहले introduction पार्ट में क्या-क्या बातें बोली गई है जो हमें याद रखनी है। क्या क्लियर है? तो चलें, are you guys ready? जल्दी चलिए, तो अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए और हम तैयार हैं उड़ान भरने के लिए। तो चलिए, ये आता है Chapter Overview. क्या आता है? Chapter Overview. तो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे एल्गी के बारे में। किसके बारे में? एल्गी के बारे में। ठीक है, तो एल्गी के बारे में पढ़ेंगे, then bryophytes के बारे में पढ़ेंगे। क्लियर है? तो एल्गी क्या होती है? सिंपल थैलॉइड बॉडी होती है, प्लांट है, है ना, जिसे हम क्या बोलते हैं? एल्गी। क्लियर है? Then हम ब्रायोफाइट के बारे में पढ़ेंगे, जिसे हम एम्फीबियंस ऑफ plant kingdom भी बोलते हैं, और क्या बोलते हैं? नॉन वेस्कुलर प्लांट। क्या बोलते हैं? नॉन वेस्कुलर प्लांट। ठीक है, तो हम इसे क्या बोलते हैं? हम इसे बोलते हैं, क्या बोलते हैं? हम इसे बोलते हैं amphibians, amphibians of plant kingdom. क्यों बोल रहे हैं एम्फीबियंस ऑफ plant kingdom? क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर हम क्या करते हैं, जल्दी बताइए। इस वीडियो में, मतलब इस ब्रायोफाइट में हम क्या पढ़ते हैं कि ये जो, अ, प्लांट है ये टेरेस्ट्रियल, मतलब लैंड पर भी रह सकता है एंड वाटर में भी रह सकता है, बट इसको फर्टिलाइजेशन के लिए, इसको फर्टिलाइजेशन के लिए मेल एंड फीमेल गैमेट के फ्यूजन के लिए वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे कि एम्फीबियंस मतलब फ्रॉग को होती है। तो एम्फी का मतलब होता है डुअल, ठीक है, बियंस का मतलब बिहेवियर, जो डुअल बिहेवियर शो करे, डुअल हैबिटेट शो करते हैं, उन्हें हम एम्फीबियंस कहते हैं। जैसे कि फ्रॉग, तो फ्रॉग पानी में भी रह सकता है और ज़मीन पर भी रह सकता है, इसीलिए हम उसे क्या बोलते हैं, एम्फीबियंस। बट उसको फर्टिलाइजेशन के लिए पानी के अंदर ही जाना पड़ता है। वैसे ही ब्रायोफाइट्स जो है वो एम्फीबियंस तो है, बट क्या है, इसकी फर्टिलाइजेशन जो है वो कहाँ होती है, वाटर में। कहाँ होती है, वाटर में। क्या क्लियर है? और ये क्या है, नॉन वेस्कुलर प्लांट है। क्या है, नॉन वेस्कुलर प्लांट है। मतलब मैम नॉन वेस्कुलर का मतलब इसमें वेस्कुलर टिश्यू मतलब जाइलम और फ्लोएम एब्सेंट होते हैं। क्या एब्सेंट होते हैं? जाइलम एंड फ्लोएम एब्सेंट होते हैं। क्या क्लियर है? वहीं पर हम टेरिडोफाइट की बात करें तो टेरिडोफाइट क्या होते हैं? ये होते हैं reptiles of plant kingdom, but इनको भी फर्टिलाइजेशन के लिए पानी की रिक्वायरमेंट होती है। किसकी रिक्वायरमेंट होती है? पानी की। तो रेप्टाइल्स ऑफ plant kingdom और, और क्या बोलेंगे, देन नेक्स्ट है वेस्कुलर, वेस्कुलर प्लांट। क्या होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, वेस्कुलर प्लांट, या हम और क्या बोल सकते हैं, vascular amphibians of plant kingdom, क्योंकि ये भी एम्फीबियंस के जैसे बिहेव कर रहे हैं कि नहीं, क्योंकि इनको भी फर्टिलाइजेशन के लिए किसकी जरूरत पड़ रही है, पानी की, इसलिए हम क्या बोल रहे हैं, एम्फीबियंस। बट इसमें क्या प्रेजेंट है, वेस्कुलर टिश्यू प्रेजेंट है, इसलिए हम इसे क्या बोल रहे हैं, वेस्कुलर एम्फीबियंस। ठीक है, तो हम क्या बोल रहे हैं, vascular amphibians of plant kingdom. क्या क्लियर है? क्या आपको चमका? चलिए तो आगे बढ़े क्या, आपकी परमिशन है क्या? चलिए तो नेक्स्ट है जिम्नोस्पर्म। क्या है? जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म जो होते हैं वो क्या होते हैं? हायर प्लांट्स होते हैं। क्या होते हैं? हायर प्लांट्स। ठीक है, तो जिम्नोस्पर्म जो होते हैं ये क्या होते हैं, जल्दी बताइए। इनमें क्या प्रेजेंट नहीं होती? वेसल्स प्रेजेंट नहीं होती है। इनमें क्या प्रेजेंट नहीं होती? वेसल्स प्रेजेंट नहीं होती। जिम्नोस्पर्म का मतलब होता है नेकेड सीड। क्या मतलब होता है? नेकेड सीड। ठीक है, जिनके नेकेड सीड होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? जिम्नोस्पर्म। वहीं पर हम एंजियोस्पर्म की बात करें तो जिम्नोस्पर्म का मतलब क्या होता है, जल्दी बता दो, फटाफट बता दो यार, इतना टाइम नहीं लगाना चाहिए। नेकेड, जिम्नो का मतलब होता है नेकेड, सीड। क्या होता है? नेकेड सीड, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है? नेकेड सीड, ठीक है। चलिए, वहीं पर एंजियोस्पर्म का मतलब होता है फ्लावरिंग प्लांट। एंजियो का मतलब होता है वेसल्स, ठीक है। एंजियो का मतलब क्या होता है? वेसल्स। यहाँ पर एंजियोस्पर्म का मतलब है वेस्कुलर, मतलब वेसल्स, है ना। जिन प्लांट्स में क्या प्रेजेंट हो? वेसल्स प्रेजेंट हो, है ना। हम पढ़ते हैं जाइलम एंड फ्लोएम। हम जाइलम में क्या पढ़ते हैं कि इसमें क्या प्रेजेंट होती है? वेसल्स प्रेजेंट होती है। क्या? ट्रैकीड्स एंड वेसल्स। तो एंजियोस्पर्म जो होते हैं उनमें क्या होती है? वेसल्स होती है। क्या होती है? वेसल्स। और क्या बोलूं इनको मैं और बोल सकती हूँ फ्लावरिंग प्लांट्स। क्या बोल सकती हूँ? फ्लावरिंग प्लांट्स, ठीक है। एक तो बोल दिया मैंने क्या कि ये क्या है? फ्लावरिंग प्लांट्स है। क्या है? फ्लावरिंग प्लांट्स। तो क्या बोलते हैं इसे? फ्लावरिंग प्लांट। क्लियर है? इसके अलावा मैं इसे क्या बोल सकती हूँ, जल्दी बताइए। इसमें क्या प्रेजेंट होती है? वेसल्स प्रेजेंट होती है। चलिए, तो मैं बोल सकती हूँ plant which have vessels, plants, plant which have vessels, ठीक है। तो ये क्लियर है आपको। चलिए अब नेक्स्ट है ncert सॉल्यूशन। तो हम क्या करेंगे फिर इन सब के बाद ncert सॉल्यूशन, ठीक है। तो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन था इसके बाद, जो कि आपके सिलेबस से हट चुका है, रिड्यूस हो चुका है। तो हम इसके बाद, अ, ncert सॉल्यूशंस करेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे एंड वन शॉर्ट रिवीजन। तो क्लियर है, ये है हमारा Chapter Overview कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। क्या आपको ये पूरा क्लियर हो चुका है? तो हम आगे बढ़ सकते हैं। चलिए तो हम आगे बढ़ जाएं। तो देखिए अब है fungi and members of the Monera and Protista having cell walls. तो टू किंगडम क्लासिफिकेशन के हिसाब से इन्होंने जो लीनियस ने टू किंगडम क्लासिफिकेशन बनाया था, उन्होंने क्या किया था, सेल वॉल के बेसिस पर उन्होंने दो किंगडम बनाए थे जिसमें सेल वॉल प्रेजेंट है, मतलब वो क्या है, प्लांटी है, मतलब किंगडम प्लांटी है, मतलब वो क्या है, प्लांट्स हैं। वहीं पर दूसरे जिसमें सेल वॉल प्रेजेंट नहीं थी वो क्या है, एनिमल्स है, और उनको रख दिया गया था किंगडम एनिमेलिया में। किसमें, एनिमेलिया में। क्लियर है। बट जब फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन आया तो उन्होंने क्या किया, fungi and members of Monera and Protista having cell walls. ठीक है, तो फंजाई की भी सेल वॉल होती है, प्रोटिस्टा में भी सेल वॉल होती है एंड मोनेरा मतलब बैक्टीरिया में भी सेल वॉल होती है। इन सबको cell walls have now been excluded, मतलब इन्हें हटा दिया गया है फ्रॉम प्लांटी, है ना, जो कि इन्हें सबको कहाँ रख दिया गया था, किंगडम, अ, प्लांटी में रखा था टू किंगडम क्लासिफिकेशन के हिसाब से, बट अब इन्हें वहाँ से हटा दिया गया, निकाल दिया गया है और इन्हें इनके पर्टिकुलर किंगडम में क्या कर दिया, प्लेस कर दिया गया। अ, फिर क्या बोल रहे हैं, दो Earlier classification place them in a same kingdom. मतलब अर्लियर क्लासिफिकेशन सिस्टम मतलब किसके बारे में बात कर रहे हैं? ये बात कर रहे हैं टू किंगडम क्लासिफिकेशन के बारे में। किसके बारे में? टू किंगडम क्लासिफिकेशन। ठीक है, तो टू किंगडम क्लासिफिकेशन जो था उसमें इन्होंने क्या किया था, इसमें इन्होंने इन्होंने मोनेरा मतलब बैक्टीरिया की बात करें, किसकी? बैक्टीरिया, ठीक है, और प्रोटिस्टा, फंजाई, इन सबको किसमें रखा गया था, इन सबको किसमें रखा गया था, टू किंगडम क्लासिफिकेशन के हिसाब से इनको, इन सबको placed, placed in kingdom Plantae, but अब इन्हें एक्सक्लूड कर दिया गया है। ठीक है, कहाँ से? इनको टू किंगडम क्लासिफिकेशन के हिसाब से जिनको सब, सभी को प्लांटी में रखा गया था, अब इन्हें पर्टिकुलर इनके क्लासिफिकेशन सिस्टम के हिसाब से इनको प्लेस कर दिया गया इनके रिस्पेक्टिव किंगडम में। क्या क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्या बोल रहा है, so the cyanobacteria that are also refer to as blue green algae. जो साइनोबैक्टीरिया है उसे हम और क्या बोलते हैं? ब्लू ग्रीन एल्गी। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि इसके पीछे एल्गी लगा है तो ये एल्गी है, ठीक है। Algae are not algae anymore, ठीक है, अब इसे एल्गी नहीं कहा जाता क्योंकि ये एल्गी नहीं बैक्टीरिया है। क्या है? बैक्टीरिया। क्लियर है? In this chapter we will describe algae, bryophytes, pteridophytes, gymnosperm and angiosperm under Plantae. ठीक है, तो हम किंगडम प्लांटी में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम पढ़ेंगे किंगडम प्लांटी में Plantae includes, kingdom Plantae includes algae, bryophytes, pteridophytes एंजियोस्पर्म मतलब जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म। तो ये हम सब पढ़ेंगे किसमें, किंगडम प्लांटी में। क्लियर है? मतलब इस चैप्टर में जो कि किंगडम प्लांट है, plant kingdom, उसमें हम ये सब के बारे में पढ़ने वाले। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? क्या आप तैयार हैं आगे बढ़ने के लिए? अगर अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं की हो तो प्लीज़ जल्दी से पहले वीडियो लाइक कर दीजिए तो हम आगे बढ़ सके। जब तक आप वीडियो लाइक नहीं करेंगे मैं आगे नहीं बढ़ूंगी। जल्दी वीडियो लाइक करिए पहले। आप वीडियो लाइक ही नहीं करते हो, भूल जाते हो फिर बाद में। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप करना नहीं चाहते, ठीक है, बट भूल जाते हैं, निकल जाता है दिमाग से, इसलिए मैं आपको है ना रिमाइंड करा रही हूँ कि वीडियो भी लाइक करनी है। क्लियर है? चलिए, तो वीडियो लाइक कर दिया आपने, आगे बढ़ सकते हैं। चलिए, है ना, सच्चे बच्चे, ऐसा नहीं है। Let us also look at classification within angiosperm to understand some of the concerns that influence the classification system. ठीक है, the earliest system of classification used only gross superficial morphological characters. ठीक है, तो अर्लियर क्लासिफिकेशन सिस्टम जो था उसमें सिर्फ मॉर्फोलॉजिकल अपीयरेंस मतलब फिजिकल अपीयरेंस के बेसिस पर क्या करा था, क्लासिफाई किया था। अब मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स क्या है, चलिए तो आ, क्या मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स हैं जरा देख लेते हैं। जैसे कि हैबिटेट क्या है उसका, कलर क्या है, नंबर क्या है, शेप क्या है एंड लीव्स क्या है। ठीक है, शेप्स ऑफ लीव है ना, तो लीव्स का शेप क्या है, नंबर क्या है, कलर क्या है, इन सब के बेसिस पर क्या किया था, अर्लियर क्लासिफिकेशन किया गया था। क्लियर है? But they were based only Uh, they were based mainly on vegetative characters or on the other androecium uh, structure system given by Linnaeus. ठीक है, तो जो अर्लियर क्लासिफिकेशन सिस्टम था ये किसने किया था, लीनियस ने किया था, और इन्होंने मेनली किस पे फोकस किया था, वेजिटेटिव कैरेक्टर्स पे। किस पे, वेजिटेटिव कैरेक्टर्स और ऑन द एंड्रोशियम स्ट्रक्चर। क्या क्लियर है? चलिए तो पहले इसका स्ट्रक-, uh, जल्दी से आप पहले स्क्रीनशॉट लीजिए। तो ले लिए स्क्रीनशॉट, क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? तो देखिए अब क्या बोल रहे हैं कि जो ये सब क्लासिफिकेशन किया था, है ना, मतलब कि जो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स के बेसिस पर, हैबिट्स के बेसिस पर, कलर के बेसिस पर, number and shapes of leaf के बेसिस पर जो क्लासिफिकेशन किया था उसे हम क्या कहते हैं, आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम कहते हैं। क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम। और इसे किसने दिया था, लीनियस ने दिया था। किसने दिया था, लीनियस ने। ठीक है, तो आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन किसने दिया था, लीनियस ने दिया था। तो इसकी बात करें तो गिवन बाय लीनियस, ठीक है, तो गिवन बाय लीनियस। वहीं पर दूसरा क्लासिफिकेशन सिस्टम था नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम। क्या था? नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम, ठीक है। तो देखिए सच सिस्टम जिसकी बात कर रहे हैं हम, मॉर्फोलॉजिकल जो कैरेक्टर्स है उसके बेसिस पर जो क्लासिफिकेशन करा था उसे हम क्या बोल रहे थे? आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम। और ये इसमें क्या हुआ था, क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज को भी क्या कर दिया गया था, सेपरेट कर दिया था। किस बेसिस पर? वह based on the few characteristics, ठीक है। चलिए, तो इसमें क्या इसके डीमेरिट्स है, क्या इसके ड्रॉबैक्स है, तो इन्होंने क्या किया था, लीनियस ने क्या किया था, जब ये क्लासीफाई कर रहे थे तो इन्होंने क्या किया, वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव दोनों सिस्टम को क्या किया, इक्वल वेटेज दिया। रिप्रोडक्टिव पार्ट और वेजिटेटिव पार्ट दोनों को इक्वल वेटेज दिया, जो कि गलत था। क्लियर है? तो क्या डीमेरिट हो गए समझ में आ गया। अब नेक्स्ट जो है वो क्या था, नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम। तो एज अगेंस्ट दिस, है ना, मतलब आर्टिफिशियल सिस्टम के अगेंस्ट दूसरा क्लासिफिकेशन सिस्टम बनाया गया, ठीक है, जिसे हमने क्या बोला, नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम। इसे किसने दिया था, given by natural classification system जो था given by Bentham, George Bentham, है ना, George Bentham and Hooker, Joseph Dalton Hooker, है ना। तो अपनी बुक में अपन ऐसे लिखते हैं, George Bentham and Joseph Dalton Hooker. ये जो दो थे, दो साइंटिस्ट थे, इन्होंने क्या दिया था, नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया था। क्या दिया था, नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम, ठीक है। Developed which were based on natural affinities, जो कि किस पे बेस्ड था, नेचुरल एफिनिटीज पे बेस्ड था, among the organisms and consider not only the external feature. इन्होंने सिर्फ एक्सटर्नल फीचर को कंसीडर नहीं किया था। क्लियर है, सिर्फ मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स को देखकर इन्होंने क्लासिफिकेशन नहीं किया था, है ना। तो क्या बोल रहे हैं, not only the external features but also internal features. और किस पे ध्यान दिया था इन्होंने, इंटरनल फीचर्स पे भी ध्यान दिया था। क्लियर है, लाइक अल्ट्रास्ट्रक्चर, है ना। तो किस पे ध्यान दिया इन्होंने, internal features like ultrastructure. Ultrastructure मतलब बहुत छोटा सा, है ना, छोटे से स्ट्रक्चर पे भी अपन ने क्या किया, उसको बड़ा करके उसको प्रॉपर स्टडी की, ठीक है। एनाटॉमी मतलब इंटरनल स्टडी, है ना, तो इंटरनल स्टडी की। देन एम्ब्रियोलॉजी मतलब एम्ब्रियो की स्टडी की, एंड फाइटोकेमिस्ट्री मतलब ये मॉलिक्यूलर लेवल पे, सेल के मॉलिक्यूलर लेवल पे इन्होंने क्या की, स्टडी की। क्लियर है, जो कि काफी एक्यूरेट क्लासिफिकेशन था। क्या क्लियर है? चलिए, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से।
ओके, आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, हम आगे बढ़ सकते हैं। ओके ओके, चलिए तो देखिए such a classification for flowering plants was given by, है ना, कौन सा नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, such a classification for flowering plants was given by George. अभी बोला था मैंने, किसने दिया था? जॉर्ज बेंथम ने। किसने दिया था? जॉर्ज बेंथम ने एंड जोसेफ डाल्टन हुकर ने। किसने? जोसेफ डाल्टन हुकर ने। क्या क्लियर है? एट प्रेजेंट, अभी at present phylogenetic classification system based on, है ना, अभी जो सिस्टम चल रहा है ट्रेंड में वो कौन सा है? फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन सिस्टम। क्लियर है? जो कि किस पर बेस है? इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स पे। किसके बेसिस पर है ये? इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप। ठीक है, रिलेशनशिप का मतलब तो समझ में आता है कि इनके बीच में क्या संबंध है। इवोल्यूशनरी मतलब इनका इवोल्यूशन हुआ है तो इनके दादा परदादा, इनके एंसेस्टर्स कौन थे। क्लियर है? तो उसकी स्टडी करते हैं। जैसे बोलते हैं ना कि अच्छा आप, आपके पापा कौन है, तो आप नाम बताओगे। आपके पापा के पापा मतलब आपके दादू कौन है, फिर उनका नाम पूछा, बोलते हैं अच्छा तुम उनके पोते हो। फिर आप क्या बोलते हैं कि हाँ मेरे जो परदादा थे वो कौन थे, है ना। तो इससे क्या पता चलता है कि आपकी रूट्स क्या है, आप कहाँ से ओरिजिनेट हुए हो, तो आपका एग्जैक्ट क्या पता चल जाता है, आपकी आइडेंटिफिकेशन हो जाता है, एग्जैक्ट क्लासिफिकेशन हो जाता है। तो अभी जो एट प्रेजेंट जो क्लासिफिकेशन ट्रेंड में है वो क्या है? फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन। ठीक है, जो कि इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप पे था between the various organism are acceptable. ठीक है, क्या क्लियर है? अब देखिए नेक्स्ट क्या है, this assumes that organism belonging to the same taxa, है ना, जो ऑर्गेनिज्म सेम टेक्सा से बिलोंग करते हैं, मतलब स्पीसीज से, जीनस से, फैमिली से, क्लास से, ऑर्डर से, सबसे जो हम ऑर्डर क्लास फाइलम एंड हम बात करते हैं किंगडम की, तो इन टेक्सा से जो बिलोंग करते हैं उनके जो एंसेस्टर है वो क्या है, कॉमन है। ऐसा इस क्लासिफिकेशन सिस्टम से पता चला। क्या क्लियर है? We now use information for many other sources to help resolve difficulties in classification. ठीक है, आज के दौर में हम बोले तो अभी हम क्या करते हैं, इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में जो डिफिकल्टीज हो रही थी उसे हमने रिजॉल्व कर लिया है। क्यों रिजॉल्व, कैसे रिजॉल्व कर लिया है? क्योंकि हम बाकी सारे जो सोर्सेस हैं उनसे हम क्या कर रहे हैं, क्लासीफाई कर पा रहे हैं। क्या क्लियर है? चलिए तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, तो आपने क्या स्क्रीनशॉट ले लिया? चलिए तो हम आगे बढ़ सकते हैं क्या? ओके, अब देखिए नेक्स्ट है these become more important when there is no supporting fossil evidence, ठीक है। तो ये जो फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप क्लासिफिकेशन जो है वो क्या हो जाता है, मोर डिफिकल्ट हो जाता है जब कोई एविडेंस नहीं मिलते, ठीक है। जैसे आ, मैं बात करूं कि आ, कोई अननोन पर्सन है जो खो गया है, क्लियर है, अगर हमें उसके दादा परदादा के बारे में नहीं पता है ना, उसके पिता के बारे में नहीं पता है ना, उस बच्चे को कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो ये काफ़ी मुश्किल हो जाता है क्लासीफाई करने के लिए, क्लियर है। जैसे बोलते हैं ना कि उसकी फैमिली नहीं है अभी, वो इस तरीके से जो है, तो उसमें क्या हो जाता है, काफ़ी डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़ती है, क्योंकि उस कंडीशन में क्या नहीं मिलते, एंसेस्टर्स नहीं समझ में आते कि क्या है, ठीक है। न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी जो है, न्यूमेरिकल खुद बोल रहा है नंबर, है ना, क्या बोल रहा है, नंबर। तो numerical taxonomy which is now easily carried out using computers, ठीक है। तो जो न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी है जो कि काफ़ी ट्रेंड में चल रही, काफ़ी यूज़ हो रही है, और हम ये किसके बेसिस पर कर रहे हैं, हम कंप्यूटर्स में क्या कर रहे हैं, इनके कैरेक्टर्स जो है उसको क्या कर रहे हैं, लिख रहे हैं, क्या कर रहे हैं, टाइप कर रहे हैं, क्या क्लियर है। तो देखिए numerical taxonomy which is now easily carried out using computers is based on all observable characteristics, है ना। तो क्या कर रहे हैं हम, जो भी सारे ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक्स है उनको हम क्या कर रहे हैं, उनको ऑब्जर्व कर रहे हैं और उनको क्या कर रहे हैं, लिख रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है number and codes are assigned to all the characters and the data are then process, ठीक है। तो क्या है, नंबर एंड कोड्स जो है उनको क्या, कैरेक्टर्स जो है उनको नंबर एंड कोड्स दे दिए गए हैं और ये डाटा जो है इसको क्या कर रहे हैं, प्रोसेस्ड कर रहे हैं, क्या क्लियर है। In this way each character is given equal importance, ठीक है। इस तरीके से हमने हर एक कैरेक्टर को क्या दी है, वेटेज दिया है, इक्वालिटी दी है, क्लियर है। Equal weightage, equal importance and at all the time hundreds of characters can be considered. और सेम टाइम पे हम हंड्रेड्स ऑफ कैरेक्टर को क्या कर सकते हैं, कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास क्या है, सारा का सारा डेटा कलेक्ट है, क्या क्लियर है। तो हम वही डेटे से सारे कैरेक्टर्स देखेंगे, उस डेटा से हम सारे कैरेक्टर्स को क्या करेंगे, मैच करेंगे। एक टाइम पे हम हंड्रेड्स ऑफ कैरेक्टर्स को क्या करेंगे, मैच करेंगे और कंसीडर करेंगे कि भाई इसका क्या ओरिजिन है, क्या क्लियर है। चलिए समझ में आया तो इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। ओके, क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? अब देखिए साइटोटेक्सोनॉमी, साइटो का मतलब सेल है ना, तो सेल की टेक्सोनॉमी की हम बात करें तो cytotaxonomy is based on the cytological information like chromosome number, ठीक है। किसके बेसिस पर है ये, क्रोमोसोम नंबर के बेसिस पर है कि भाई कितने क्रोमोसोम प्रेजेंट है, क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है, बिहेवियर एंड ठीक है, क्या है? Information like chromosome number, structure and behaviour. ठीक है, वहीं पर हम कीमो, कीमो मतलब केमिकल, कुछ समझ में आ रहा? तो कीमो टैक्स, टेक्सोनॉमी जो है that uses the chemical constituent of the plants to resolve confusion are also used by taxonomists these days. ठीक है, तो कीमो टेक्सोनॉमी में क्या हम केमिकल लेवल पे स्टडी करते हैं, है ना, मतलब हम प्रोटीन वाले लेवल पे, हम कार्बोहाइड्रेट लेवल पे, हम न्यूक्लिक एसिड के लेवल पे क्या करते हैं, स्टडी करते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, कीमो टेक्सोनॉमी। क्या बोलते हैं, कीमो टेक्सोनॉमी। क्या इतना क्लियर हुआ? जल्दी बताइए, क्या इतना क्लियर हुआ? ओके, तो हटा दूं। तो थैंक यू सो मच। आज का हमारा Chapter Overview and Introduction यहीं ख़त्म होता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलते हैं हमारे यूट्यूब चैनल की तरफ। तो हाँ, हम ऐसा समझ रहे हैं कि आपने हमारा यूट्यूब चैनल तो ऑलरेडी फॉलो करके रखा होगा। अगर अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे सारी की सारी अपडेट, सारी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। इसके अलावा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है that is W W dot magnet brains dot com. आप हमें वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं और हमसे जुड़ सकते हैं। आप हमसे हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स जैसे कि Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, WhatsApp के थ्रू भी हमसे जुड़ सकते हैं। चलिए, तो इसके अलावा Magnet Brains प्रोवाइड कराता है आपको E-Notes एंड E-book की फैसिलिटी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलते हैं हम हमारे टॉप कोर्सेज की तरफ। ये जो टॉप कोर्सेज हैं आपको हिंदी मीडियम चैनल और इंग्लिश मीडियम चैनल पर सेपरेट मिलेंगे। Separate teacher Hindi medium channel पर पढ़ाएंगे, separate teacher English medium channel पर पढ़ाएंगे। बट अब एक कन्फ्यूजन क्रिएट होगा कि मैम कौन से, अ, सब जो टॉपिक्स है, है ना, कौन कौन से कोर्सेज जो है वो आप Hindi medium English medium channel पर, अ, करवाते हैं। तो हम CBSE board, Delhi board, UP board, Bihar board, Rajasthan board और basic maths crash course and spoken English, ये सारे के सारे कोर्सेज हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ 100% फ्री में मिलते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, Magnet Brains प्रोवाइड कराता है अनपेड सब्सक्रिप्शन। आपको किसी भी क्लास, किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको शिक्षा लेने के लिए पैसा देने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, good night.